नमस्कार दोस्तों, welcome to the channel Banking Bandhu. सबसे पहले तो सारे स्टूडेंट, सारे एस्पिरेंट्स जिन्होंने भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पीओ एग्जाम 2022 पास किया है, उन सभी को बहुत बहुत बधाई, Congratulations. आप ऑलरेडी बाकी सब में अलग हैं, बाकियों से एक लेवल ऊपर आ चुके हैं, क्योंकि बैंकिंग की दुनिया में अगर देखा जाए तो सबसे टफ माना जाता है एसबीआई पीओ का एग्जाम। तो आपने ये एग्जाम पास कर लिया है, आप ऑलरेडी अपने आप में एक विनर हैं। नेक्स्ट हर्डल होता है आपका जो interview होता है। Interview आपके सिलेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अहम रोल प्ले करता है। इसको बहुत ही, जिसे कहते हैं, चतुराई से आपको क्रॉस करना होता है। तो आज हम कुछ टिप्स डिस्कस करेंगे, कुछ पॉइंट्स डिस्कस करेंगे जो आपको हेल्प करेंगे कि आपका जो interview है आप उसको क्रैक कर सकें। दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, Banking Bandhu को चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस हम आपके लिए रोज अपने चैनल पर लेकर आते हैं जो आपको आर्थिक फायदा देगी, फाइनेंशियल डिसीजन लेने में मदद करेगी, बैंकिंग की सारी नॉलेज से, सारे अपडेट से रूबरू रखेगी। जितने भी बैंकों में लोन चल रहे हैं, बैंक की और भी न्यूज है, सब, सब कुछ हम अपने चैनल पे कवर करते हैं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अपने असल टॉपिक पे आते हैं जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पीओ, जो 2022 एग्जाम आपने मेंस पार किया है, उसका interview कैसे होने वाला है। कुछ बेसिक रूल्स होते हैं interview के। पहला आपको याद रखना है, जैसे कि चला आ रहा है, first impression is the last impression, ये बहुत सच है। The moment you enter the hall, जैसे ही आप एंटर करते हैं तब से आपका जो इवैल्यूएशन है वो शुरू हो जाता है। आप ये बात याद रखिए कि जो पैनल होता है, पैनल में ज्यादातर 4 से 5 लोग होते हैं और वो चारों पांचों जो होते हैं काफी high level AGM, DGM, CGM level के लोग बैठे होते हैं। ये काफी हायर पोस्ट होती है बैंक में। इसमें एक बंदा ऐसा होता है जो आपको स्टडी कर रहा होता है, आपकी साइकोलॉजी को स्टडी कर रहा होता है, जो साइकोलॉजिस्ट होता है, आपकी बॉडी लैंग्वेज क्या है ये सब देख रहा होता है। तो पहली बात, डिसेंटली ड्रेस होके जाएं। आप वेस्टर्न पहनना चाहते हैं उसमें कंफर्टेबल है, आप उसमें रहिए। आप इंडियन वियर में जाना चाहते हैं इंडियन वियर में रहिए, बट वो फॉर्मल होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होना चाहिए, वेल आयरन, अच्छे से कपड़ों को प्रेस करके जाइए। लाइट कलर के क्लोथ्स को प्रेफर कीजिए। फॉर्मल वियर में जो प्रेफरेंस देती है वो लाइट कलर के क्लोथ्स को प्रेफरेंस दी जाती है, तो कोशिश कीजिए लाइट कलर के आप क्लोथ्स पहने। फुटवियर, जो आपके शूज हैं या जो गर्ल्स अपने सैंडल या बेली पहन रही हैं उनको वेल पॉलिश्ड होने चाहिए। हेयर स्टाइल गर्ल्स के लिए ये प्रिफर्ड है कि वो खुले बालों में ना जाएं, नीटली कोई पोनी टेल बना लें या जैसे भी आप नीटली रख पाएं। सिमिलरली बॉयज के लिए आप शॉर्ट हेयर कट में जाइए, कोशिश कीजिए क्लीन शेव्ड हो आप। हेयर स्टाइल हो गई। तीसरी चीज है सेल्फ ग्रूमिंग। सेल्फ ग्रूमिंग का मतलब है अगर सपोज गर्ल्स जो हैं अगर नेल्स बड़े भी हैं तो वेल ग्रूम्ड होने चाहिए वो। अगर आप नेल्स बड़े भी रखना चाहती हैं कोशिश कीजिए नेल्स कट हों। और भी ऐसी छोटी छोटी बातों पे आपको ध्यान रखना है। वॉच फॉर्मल सी पहन लें, बहुत सारी एक्सेसरीज यूज ना करें। एक्सेसरीज जैसे गले में चेन वगैरह जैसे लड़के पहन लेते हैं या गर्ल्स पेंडेंट्स वगैरह पहनी है, बड़े बड़े इयररिंग्स पहने हुए हैं आप लोगों ने, कोशिश कीजिए इन सब चीजों को अवॉइड करें। क्लिप्स लगाए हुए हैं आपने अलग अलग, डिसेंटली जाएं। आप interview देने जा रहे हैं वो भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का प्रोबेशनरी ऑफिसर, काफी अच्छे लेवल का एग्जाम होता है और वो लोग काफी अच्छे लेवल के जो एस्पिरेंट्स होते हैं उन पे ध्यान रहता है उन लोगों का। दूसरा, जो आप कदम रखते हैं तो पैर मत घसीटिए, पैर उठा के चलिए जिससे ड्रैगिंग की आवाज ना आए आपके शूज में से या आपके सैंडल में से। कॉन्फिडेंट दिखिए, हल्की सी फेस पे स्माइल रखिए, दिखना नहीं चाहिए कि आप अंदर से नर्वस हैं। ऑब्वियसली आप नर्वस होंगे, एंशियस होंगे, ये दिखना नहीं चाहिए इंटरव्यूअर को। आराम से कंफर्टेबली जाएं और जब तक वो बोले नहीं आप बैठे नहीं। नेक्स्ट, पहला क्वेश्चन, सबसे पहले मोस्ट कॉमन क्वेश्चन क्या है कि अपने बारे में कुछ बताइए। अपने बारे में कुछ बताइए, उसकी आप कैसे करेंगे? सबसे पहले आपको अपना फुल नेम बताना है, नाम के साथ साथ किस जगह से आप आए हैं, आप अपना जो है बर्थ प्लेस बता सकते हैं, किस जगह को बिलोंग करते हैं वो बता सकते हैं। थोड़ा सा फैमिली बैकग्राउंड बताएं, कहाँ आपकी स्कूलिंग हुई है, फादर मदर क्या करते हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अपनी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन में भी आप अपना जो मेजर सब्जेक्ट आपका रहा आप उसको हाईलाइट कर सकते हैं। ध्यान रखिए जो भी सब्जेक्ट आप बताएं उसकी आपको नॉलेज अच्छे से हो, क्योंकि उसके ऊपर क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं। अपनी हॉबीज, हॉबीज में भी आगे अगर वाकई वो आपकी हॉबी है तभी आप बताइएगा, क्योंकि हॉबीज जो आप बताते हैं उसमें कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा आपसे, वो भी डिटेल में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हो सकता है वो है आपका जो भी, जब भी आप जैसे नाम बताएंगे, my name is this, my name is that, आपसे पूछ लिया जाएगा ये नाम आपका किसने रखा, क्यों रखा, इस नाम का मतलब क्या है। तो आप पहले मतलब बता सकते हैं उस नाम का किसी चीज से, किसी हिस्टोरिक चीज से, किसी स्पिरिचुअल चीज से अगर उसका कनेक्शन है, किसी भगवान का नाम है या किसी चीज से तो कनेक्शन होता ही है नामों का, आप उसको बता दीजिए, वो बता सकते हैं। तीसरा, टेक्निकलिटी पे आ जाते हैं, नॉलेज पे आ जाते हैं। बैंकिंग के बेसिक्स, बैंकिंग के बेसिक्स, कॉमनली यूज्ड वर्ड्स जो बैंकिंग की दुनिया में वोकैबुलरी यूज होती है, फॉर एग्जांपल एनईएफटी क्या होता है, आरटीजीएस क्या होता है, ये बहुत छोटी-छोटी चीजें हैं जो आपसे पूछी जा सकती हैं। जो कॉमन रेशियोज जिन पे आरबीआई काम करता है, repo rate, reverse repo rate, ये सब आप अपनी जब बैंकिंग की तैयारी कर रहे होते हैं तब भी आप ये छोटी-छोटी चीजें पढ़ते हैं। सीआरआर क्या होता है, कमिटीज जो अलग-अलग होती हैं, नायक कमिटी वगैरह, फुल फॉर्म्स होते हैं जो बैंक में काफी सारे यूज होते हैं, वो सब आपको पता होने चाहिए। साथ ही में अभी इस समय जो प्राइवेटाइजेशन है वो काफी हाईलाइटेड है। प्राइवेटाइजेशन क्या है, उसके प्रोज एंड कॉन्स क्या हो सकते हैं, करंट न्यूज जो है बैंकिंग की वो आपको पता होनी चाहिए। स्टेट बैंक के बारे में थोड़ा सा पता करके जाइएगा, स्टेट बैंक की क्या हिस्ट्री है, प्रेजेंट में स्टेट बैंक का क्या चल रहा है। हमेशा दोस्तों हर साल बैंक अपना जो है एक पब्लिश करता है अपने बारे में कि उसको कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, कितने उसके डिपॉजिट्स हैं, ये सब चीजें अब बैंक का रिजल्ट आता है, ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए। बैंक की कितनी ब्रांचेस हैं, कितने एटीएम्स हैं, मतलब कुछ कुछ फैक्ट्स स्टेट बैंक के जरूर याद रखिएगा, वो आपके जो इंटरव्यू का सेशन है उसको और एनहांस करेगा, आपके मार्क्स गेन करने में आपको हेल्प करेगा। आप जो, जो भी सिटी अपनी बता रहे हैं कि इस सिटी और इस स्टेट को बिलोंग करते हैं, उसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए जहां से आप आ रहे हैं। जैसे कभी-कभी इंटरव्यूअर का मन होता है आपसे सिर्फ बातचीत करके ही वो आपको जज करते हैं, तो वो आपसे पूछेंगे कि अच्छा हम अगर घूमने आए उस जगह पे तो हम कहाँ-कहाँ जा सकते हैं, आपको वो पता होनी चाहिए। उनके बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए, हिस्टोरिक बैकग्राउंड, पॉपुलर वहां पे ईटेबल्स क्या-क्या मिलते हैं, क्या फेमस चीजें हैं, रिसेंट न्यूज में अगर आपकी सिटी है या आपका स्टेट है उसके बारे में आप थोड़ा सा हाईलाइट कर सकते हैं। ये चीजें जो है ये मार्क्स गेनिंग वाली चीजें हैं। फैक्ट्स एंड फिगर्स जब आप पुटअप करेंगे तो ये आपको काफी मार्क्स दिलाते हैं।
जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं, बैंक और सरकार दोनों इन स्कीम्स को काफी महत्वपूर्ण है ये बैंक के लिए। तो गवर्नमेंट स्कीम्स जैसे मुद्रा योजना है और भी काफी सारे जो पीएम स्वनिधि है, इस तरह के स्कीम्स और इस तरह के अकाउंट्स के बारे में कुछ कुछ जानकारी आपको होनी चाहिए। एटलीस्ट इतना पता होना चाहिए कि ये हैं क्या, किस चीज के लिए आपको मिलते हैं। तो गवर्नमेंट स्कीम्स को थोड़ा सा ध्यान में रखिए। ये क्वेश्चन जरूर आएगा अगर आप कॉमर्स के अलावा किसी और फील्ड से हैं या कुछ भी अलग बैंकिंग के अलावा कुछ भी अलग आप करना चाह रहे थे, कर नहीं पाए, तो ये क्वेश्चन जरूर आएगा कि why do you want to go for banking. इसका जवाब हम आपके ऊपर छोड़ते हैं, आप अपने तरीके से इसे काफी वाइजली डिसाइड कीजिएगा कि इसका आंसर आपको कैसे मोल्ड करके सामने वाले को देना है कि सामने वाला सेटिस्फाई हो जाए आपके आंसर से कि किस तरह से, मतलब आपको कहां से कैसे मोटिवेशन मिला बैंकिंग के लिए, इस तरह की कुछ चीज आप बोलिए कि सामने वाला क्रॉस क्वेश्चनिंग की सिचुएशन में ना रहे, एक ही बार में सेटिस्फाई हो जाए। Why should we select you, हम आपको क्यों सिलेक्ट करें जब हमारे पास इतने सारे लोग हैं। आपको ये बात पता होगी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है उसमें वन इस टू थ्री के रेशो में जो है सिलेक्शन होता है, यानी जितने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट करने हैं उसके तीन गुना वो बुलाता है, तीन में से सिर्फ एक जने का सिलेक्शन होगा। तो आपको अपनी स्ट्रेंथ बतानी है, आपको अपनी वीकनेस बतानी है, दोनों को पॉजिटिव वे में बताना है। यानी कि अगर आप अपनी वीकनेस भी बता रहे हैं तो उसे इस तरह से बताइए कि वो एक पॉजिटिव वे में साउंड करे। ये हो गया स्ट्रेंथ एंड वीकनेस के बारे में। क्रॉस क्वेश्चनिंग के लिए तैयार रहिएगा, जितनी भी चीजें आप बता रहे हैं सामने वाला जो इंटरव्यूअर है वो बैठा ही इसलिए कि वो आपको क्रॉस क्वेश्चनिंग कर सके और आपकी जो कैपेबिलिटी है प्रेशर बियर करने की, प्रेशर टॉलरेट करने की, उसको टेस्ट कर सके। दोस्तों आजकल के जमाने में बैंकिंग की भी जो नौकरी है वो फुल ऑफ प्रेशर है, इजी गोइंग नहीं है। तो वो आपकी कैपेबिलिटी टेस्ट करते हैं कि आपकी जो प्रेशर टेकिंग कैपेसिटी है वो कितनी है। तो वाइजली इन सब चीजों को जज करिएगा, हमेशा सच्चा आंसर दीजिए, क्योंकि जब आप झूठ बोलते हैं सामने वाले को पता चल जाता है। जैसे कि हमने आपको बताया, एक साइकोलॉजिस्ट भी उन सब में मौजूद रहता है जो सिर्फ आपकी बॉडी लैंग्वेज देख रहा है। जेन्युइनली आंसर्स कीजिएगा क्वेश्चंस का, ऐसे नहीं बहुत बड़ा चढ़ा के आप बता रहे हो, एग्जैजरेट कर रहे हो चीजों को। नॉर्मली जेन्युइनली आंसर कीजिएगा। अगर कोई आंसर नहीं आता है आपको, उसको एक्सेप्ट कर लीजिए, बजाय गलत आंसर देने के या घुमा के कोई आंसर देने के। आप एक्सेप्ट कर लीजिए कि मुझे इसके बारे में नॉलेज नहीं है या मुझे नहीं पता। वो आपके लिए वो एक पॉजिटिव वे में काउंट होगा कि आपने सामने वाले का टाइम वेस्ट ना करके एक्सेप्ट किया, आप अपनी मिस्टेक्स भी एक्सेप्ट करते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। आपके interview के लिए ऑल द बेस्ट। अगर आपको और भी कोई suggestions चाहिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। Banking Bandhu चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपका दिन शुभ हो, आपका interview भी बहुत अच्छा जाए और भगवान करे आपका सिलेक्शन हो। Thank you very much, good bye.